तो ये हमारी Meditation सीरीज का ये दूसरा वीडियो है जिसके अंदर आज हम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट Meditation टेक्निक के बारे में सीखेंगे और वो इंपॉर्टेंट Meditation टेक्निक का नाम है mindful meditation. Yes, you heard it right, mindful meditation. अब इस Meditation टेक्निक के अंदर नाम में ही माइंडफुल आ रहा है। माइंडफुल का मतलब क्या है? कि चीज़ों को सोच समझ के करना। अब तुम ये कह रहे हो कि भैया हम तो चीज़ों को सोच समझ के ही करते हैं। नहीं, तुम सोच समझ के नहीं करते हो, तुम बस चीज़ों को कर देते हो। आखिरी बार मेरे को एक बात बताओ कि जो भी तुमने डिसीजन लिया था, जो भी चीज़ तुमने खाई थी, जो भी चीज़ तुमने पढ़ी थी, जिस भी इंसान से तुमने बात करा था, जो भी मूवी तुमने देखी थी, जो भी गाना तुमने सुना था, जहां पर भी तुम गए थे, जो भी तुमने पिया था, वो क्यों पिया था? क्या उससे तुमको कोई बेनिफिट मिला? नहीं मिला। नुकसान हुआ? हो सकता है कि ज़रूर नुकसान हुआ। हो सकता है तुमने सिगरेट्स पियो, हो सकता है तुमने नेटफ्लिक्स एंड चिल करा हो, हो सकता है तुमने पॉर्न देखा हो, हो सकता है तुमने मैस्टरबेट करा हो, हो सकता है तुम्हारे दिमाग के अंदर अनवांटेड thoughts आए हो। क्या ये तुम्हारी वजह से हुई? क्या ये तुम्हारे कंट्रोल के अंदर था? नहीं था। तो तुम ये कैसे कह सकते हो कि तुम जो भी चीज़ कर रहे हो वो तुम सोच समझ के कर रहे हो? तुम नहीं कर रहे हो। वो तुम इसलिए नहीं कर रहे हो क्योंकि तुम शिक्षित नहीं हो। तुम शिक्षित इसलिए नहीं हो क्योंकि तुमने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा। तो जल्दी से सब्सक्राइब करो और फिर आज हम Mindful Meditation की टेक्निक को सीखने वाले हैं। This is the mindful meditation, right? तो इस बेसिकली इस Meditation की टेक्निक के अंदर हम बहुत सारी चीज़ें सीखने वाले हैं। तो पहले हम बात करेंगे core principles of the meditation की, लाइक Mindful Meditation की, ओके। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि भाई benefits of the mindful meditation क्या होता है। इससे तुम्हारा स्ट्रेस कम हो जाता है, तुम्हारी mental health इंप्रूव होती है, फोकस और कंसंट्रेशन इंप्रूव होता है और फिर तुम्हारी physical health भी इंप्रूव होती है। अब तुम कहोगे कि भाई यार Mindful Meditation से हमारी physical health कैसे इंप्रूव हो सकती है? होती है। और फिर उसके बाद आपका सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपके इमोशनल इंटेलिजेंस भी इंक्रीज होता है। Got it? Now फिर उसके बाद हम देखते हैं कि यार Mindful Meditation को हम करेंगे किस तरीके से, क्योंकि देखो सारी चीजें करने के ना एक स्ट्रक्चर होता है। अगर उन सब चीजों को स्ट्रक्चर के तरीके से नहीं करा जाए, स्ट्रक्चर्ड वे के अंदर नहीं करा जाए, तो जितना आउटपुट मिलना होगा उससे, जितना बेनिफिट मिलना चाहिए, वो बेनिफिट हमको नहीं मिलेगा। फिर तुम कहोगे कि भैया यार ये Meditation वगैरह तो बहुत ही ज्यादा बेकार चीज होती है। नहीं, चीजें कुछ भी बेकार नहीं होती है। कोर्सेज भी बेकार नहीं होते हैं, बुक्स भी बेकार नहीं होते हैं, टीचर्स बेकार नहीं होते हैं, मेंटोर्स बेकार नहीं होते हैं। It's just कि तुम उन सब चीज़ों को अप्लाई नहीं करते हो। और उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, हमारे इंस्टाग्राम पेज है the Shikhshit Talks. Shikhshit Talks अभी तो यहाँ पर 681 के फॉलोअर्स हैं, पर अभी हमारे 7.5 लाख फॉलोअर्स हो चुके हैं, तो उसको जल्दी से फॉलो कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है। और अगर तुमको मेरे से जल्दी जल्दी सीखना है तो द शिक्षित यूनिवर्सिटी के द शिक्षित कोर्ट के अंदर एनरोल करो, बहुत सारे कोर्सेज है, बहुत हेल्प मिलने वाली है। Got it? तो इसके बाद फिर हमारे एक पॉइंट आता है that practical tips for beginners. Practical tips for beginners की जितने भी लोग स्टार्ट कर रहे हैं उनको अपने दिमाग में कौन-कौन से ऐसे टिप्स रखनी है while doing this mindful meditation.
Got it? Now let me start. सबसे पहले हम बात करेंगे Core Principles की, कि जो बेसिकली हर एक चीज के प्रिंसिपल होता है, right? It's like a formulas कि तुमको कौन-कौन सी चीजें अपने दिमाग के अंदर बिठा के रखनी है while doing this mindful meditation, right? Now सबसे पहले इसमें चीज आती है Present Moment Awareness की। तुम्हारी जितनी भी अवेयरनेस होनी चाहिए ना, वो Present Moment पर ही होनी चाहिए कि अभी क्या है। ना ही तुमको फ्यूचर के बारे में सोचना है, ना ही तुमको पास्ट के बारे में सोचना है। स्टार्टिंग में जब तुम स्टार्टिंग करोगे, पहले बता दे रहा हूँ प्रॉब्लम होगी, फ्यूचर की थिंकिंग भी आएगी, पास्ट की थिंकिंग भी आएगी, पास्ट मेमोरीज भी आएंगी, फ्यूचर की एक्सपेक्टेशंस भी आएंगी। उससे तुम थोड़े से डरोगे, थोड़े से घबराओगे, पर वहीं पर रुकना नहीं है, रुकना नहीं है, क्योंकि जितनी भी वैल्यूएबल चीज़ तुमको मिलेंगी जिंदगी से, जितनी भी वैल्यूएबल प्रैक्टिसेस हैं, वो सारी स्टार्टिंग के अंदर मुश्किल होती है। वो धीरे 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 उनकी इंटेंसिटी कम नहीं होती है। जस्ट कि तुम्हारा जो एक टॉलरेंस लेवल होता है, वो पेन टॉलरेंस लेवल होता है, वो इंक्रीज हो जाता है, राइट? नेक्स्ट आता है आपका कि Non-Judgemental Observation। अब जब भी उस Present Moment में तुमको कोई भी थॉट आ रहा हो, उसको तुमको जज नहीं करना है। अब तुम कहोगे कि भैया थॉट को ऐसे कैसे जज नहीं करे, थॉट तो मेरे को इतने सारे नेगेटिव थॉट्स आते हैं। तुम यहीं पर गलती कर देते हो। While doing the mindful meditation है किसी भी तरीके के Meditation, तुम्हारे दिमाग में बहुत सारे thoughts आएंगे, बहुत सारे विचार आएंगे, उनको जज नहीं करना है कि यार ये पॉजिटिव थॉट है या ये नेगेटिव थॉट है। सिर्फ उस थॉट को आने दो, जाने दो, आने दो, जाने दो, आने दो, जाने दो। जब तुम इन thoughts का आना जाना तुम्हारा लगा रहेगा ना, तब तुमको धीरे धीरे कामनेस का एक फीलिंग आएगी। क्योंकि <clears throat> प्रॉब्लम तुम्हारे साथ यही होती है कि तुम्हारे पास कोई थॉट आ जाता है, तुम जैसे ही उसको जज करते हो, तुम वैसे उस थॉट को पकड़ लेते हो कि यार ये गलत थॉट है, और वो थॉट का सीड तुम्हारे दिमाग में चला जाता है, और फिर तुम उस पर और फोकस करते हो और फोकस करते हो, और वो थॉट का सीड बड़ा होने लगता है, और वो बड़ा होने के बाद वो पहले पौधा बनता है, फिर वो एक बार जब पेड़ बन जाता है तब तुम बोलते हो कि भैया अब तो बचा लो, अब तो हमसे नहीं रहा जा रहा, अब तो फोकस कंसंट्रेशन पढ़ाई पर हो ही नहीं रहा। तो इसलिए किसी भी थॉट को पकड़ना नहीं है, चाहे वो अच्छा थॉट हो चाहे वो नेगेटिव थॉट, तुमको जज ही नहीं करना थॉट को। थॉट आ रहे हैं जाने दो, कोई भी थॉट आया कहो उससे चले जाओ, राइट? नाउ नेक्स्ट पॉइंट आता है इसकी Acceptance. हर चीज को एक्सेप्ट कर लो, तुम्हारी जिंदगी में जो भी चीज हो रहा है, अच्छा हो रहा है उसको भी एक्सेप्ट कर लो, बुरा हो रहा है वो भी एक्सेप्ट कर लो। किसी को भी चेंज करने की कोशिश मत करो, बाहर की जो भी चीजें हैं उनको चेंज करने की कोशिश मत करो। Acceptance का मतलब यह है कि सबसे पहले अपनी करंट सिचुएशन को एक्सेप्ट करो। अगर तुमको यह पता है कि तुम्हारे अंदर स्किल्स की कमी है, उसको एक्सेप्ट करो। तुमको यह लगता है कि यार तुम्हारा दिल टूटा हुआ है, तुम्हारे बिलीफ सिस्टम ब्रेक हुए हुए हैं, उसको एक्सेप्ट करो। डिनायल मोड में मत रहो। काफी सारे लोग अपने आप से झूठ बोलते हैं, वो डिनायल मोड में ही रहते हैं कि यार मैं तो पढ़ाई कर रहा हूँ, मैं तो मेहनत कर रहा हूँ, मैं तो हार्ड वर्क कर रहा हूँ, मैं तो स्किल सीख रहा हूँ, मैं तो लर्निंग ले रहा हूँ, पर वो एक्चुअली में नहीं ले रहे होते हैं। उनका जो एक इल्यूजन और जो रियलिटी का जो गैप है वो बहुत बड़ा हो जाता है। तो इसलिए सारी चीज़ों को सबसे पहले एक्सेप्ट कर लो। प्रॉब्लम चल रही है, एक्सेप्ट कर लो। पढ़ाई नहीं हो रही, एक्सेप्ट कर लो। बॉडी खराब है, एक्सेप्ट कर लो। फिट नहीं हो, एक्सेप्ट कर लो। दिमाग कम है, एक्सेप्ट कर लो। सब चीज़ें एक्सेप्ट कर लो। क्योंकि जब तक तुम उस प्रॉब्लम को एक्सेप्ट नहीं करोगे तब तक उनके सॉल्यूशंस पर भी तुम कैसे काम करोगे। तो इसलिए पहले प्रॉब्लम को, जो भी चीज चल रहा है उनको एक्सेप्ट कर लो। Got it? Now अब हम देखते हैं कि यार बेनिफिट्स क्या क्या होते हैं Mindful Meditation के। पहला बेनिफिट ये होता है कि आपका जो स्ट्रेस है ना, आपका स्ट्रेस खत्म हो जाता है। जो एक नेगेटिव स्ट्रेस है, जो स्ट्रेस आपको परेशान करता है, आपकी बॉडी को खराब करेगा, आपके माइंड को खराब करेगा, वो स्ट्रेस आपका बिल्कुल खत्म हो जाएगा। Yes, you are right. और जब आपका स्ट्रेस खत्म हो जाएगा तब आपकी जो प्रोडक्टिविटी है वो इंक्रीज हो जाएगी, आपका जो फोकस है वो इंक्रीज हो जाएगा, आपका जो कंसंट्रेशन लेवल है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तुम्हारे न्यूरॉन्स अच्छे से काम करने लगेंगे, तुम्हारा दिल अच्छे से काम करने लगेगा, तुम्हारे आसपास की सारी चीज़ें तुमको सुंदर लगने लगेंगी, तुम हर जगह पर अपॉर्चुनिटी देखने लगोगे अपने गोल्स के अकॉर्डिंगली, राइट? और फिर एक बेनिफिट होता है कि ये तुम्हारी mental health को इंप्रूव करता है। तुम डिप्रेशन से एकदम दूर चले जाते हो, डिप्रेशन तुम्हारे आसपास भी नहीं आता, एंजाइटी तुम्हारे आसपास भी नहीं आती है। तो ये बेनिफिट्स होते हैं Mindful Meditation के। आगे बताऊंगा कि करना कैसे है, बहुत ही आसान लैंग्वेज के अंदर बता रहा हूँ। जो बिल्कुल ही शून्य स्टेट पर है ना, जिनको पता ही नहीं है Meditation का एम तक नहीं पता, मैं ये उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि मेरे को पता है कि 90% लोगों को Meditation करना ही नहीं आता। वो सिर्फ एक भ्रम के अंदर जी रहे हैं कि हम तो मेडिटेट करते हैं, हम तो मेडिटेट करते हैं। पर जब उनसे पूछो कि तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है क्या, वो कहेंगे कि नहीं, प्रॉब्लम तो नहीं सॉल्व हो रही, ना ही कुछ इफेक्ट मिल रहा। इट्स जस्ट कि जब तक हम मेडिटेट करते हैं ना तब तक तो हमारा दिमाग शांत रहता है। जैसे हम Meditation के बाद आंखें खोलते हैं वैसे हमारा दिमाग खराब हो जाता है। तो वो Meditation नहीं है, वो तुम इग्नोरेंस की प्रैक्टिस कर रहे हो। समझे इस चीज़ को? इतने सालों से अगर तुम इसी तरीके के Meditation कर रहे हो ना, तो इसका मतलब ये है कि तुम Meditation की प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, तुम प्रॉब्लम को एस्केप करने की प्रैक्टिस कर रहे हो। जो इंसान दारू के साथ करता है, जो इंसान नशों के साथ करता है, जो इंसान रिलेशनशिप्स के अंदर करता है ना, वही तुम Meditation के साथ कर रहे हो। दैट इग्नोरेंस, द एस्केपिज्म, वहीं से तुमको बाहर निकलना है। और वो कैसे आएगा? Acceptance से। ओके, नाउ फिर आता है तुम्हारा फोकस और कंसंट्रेशन इंप्रूव होता है। अब देखो, ये एक इतनी इंपॉर्टेंट चीज है ना। अब मैं ये मानता हूं कि हर एक इंसान इस दुनिया में स्टूडेंट है। मैं भी स्टूडेंट हूं, आप भी स्टूडेंट हो, आपके प्रोफेसर्स भी स्टूडेंट है, हर कोई स्टूडेंट है। अब जिसने अपने आप को स्टूडेंट मानना बंद कर दिया ना, उसकी तो नैया पार लगेगी नहीं कभी, क्योंकि उसके अंदर आ गया अब ईगो। उसको अब लगने लगा है कि यार मेरे को तो सारी चीजें पता है, मेरे को कोई चीज सीखने की जरूरत ही नहीं है। जितने भी लोग किताब नहीं पढ़ते, जितने भी लोग लर्निंग्स नहीं लेते हैं, जितने भी लोगों ने शिक्षित कोड में एनरोल नहीं कर रखा है, उन सब के अंदर है ईगो बहुत ज़्यादा, उन सब के अंदर है एरोगेंस बहुत ज़्यादा। वो ना ही किताब पढ़ते हैं, ना ही वो कोर्सेज में एनरोल करते हैं, ना ही वो लर्निंग लेते हैं, क्योंकि उनको बैक ऑफ द माइंड में ये चीज़ पता है कि यार मेरे को तो सब कुछ पता है, और जिस इंसान को सब कुछ पता होता है ना उसको कुछ भी नहीं पता होता। Life is a constant learning. किताबें इसलिए लिखी गई हैं जिससे कि तुम हिट एंड ट्रायल नहीं करो। जो इंसान सालों की गलतियां करके कुछ रिजल्ट लेके आया है, कुछ इनपुट लेके आया है, उसने वो सब चीज़ें किताबों में लिख दी, पर वो चीज़ तुम पढ़ नहीं रहे हो क्योंकि तुम्हारे अंदर ईगो है। तुम कहेंगे अरे हम इस किताब कैसे पढ़ लेंगे। तो Meditation के लिए तुमको अपनी ईगो को भी नष्ट करना होता है, राइट? और जब ये सब चीज़ें खत्म होंगी ना, तब तुम्हारा फोकस और कंसंट्रेशन बढ़ेगा, तुम पढ़ाई अच्छे से कर पाओगे, तुम जॉब अच्छे से कर पाओगे, तुम रिलेशनशिप में अच्छे से रह पाओगे, तुम दोस्त अच्छे से बना पाओगे, तुम अच्छे से नींद ले पाओगे। तो ये सब बेनिफिट होते हैं Meditation के। Got it? नेक्स्ट आता है, ये तुम्हारी Physical Health भी इंप्रूव करता है। अब कहोगे कि भैया Meditation, हमारा जो Mindful Meditation है वो मेरी Physical Health को कैसे इंप्रूव कर सकता है? अब देखो, तुम्हारा पूरा जो शरीर है दिमाग कंट्रोल करता है। अगर तुम्हारी mental health अच्छी होगी तब तुम्हारा दिमाग तुमसे ऑटोमेटिकली कहेगा कि टाइम पे उठ, टाइम पे खा, टाइम पे एक्सरसाइज कर, टाइम पे जिन लोगों को मना करना है उन लोगों को मना कर, जिन लोगों के साथ नहीं रहना उन लोगों के साथ मत रह, जो चीज़ नहीं खानी, जो चीज़ तेरे शरीर के लिए अच्छी नहीं है वो चीज़ मत खा। तो हुई ना तुम्हारी बॉडी भी अच्छी है, और जब तुम्हारी बॉडी अच्छी होगी तब तो फिर तुम अट्रैक्टिव भी बनोगे, तब तो तुम शिक्षित भी बनोगे, समझे? तो ये बेनिफिट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर एक मेजर इंपॉर्टेंट रोल आता है दैट ये तुम्हारी इमोशनल इंटेलिजेंस को बढ़ाता है। अब बात आती है कि इमोशनल इंटेलिजेंस होता क्या है। अपनी फीलिंग्स को सही जगह पर यूज करना, फेवरेबल जगहों पर यूज करना, इसको हम कहते हैं इमोशनल इंटेलिजेंस। जहां पर जितने emotions की जरूरत है वहां पर उतने emotions देना। बहुत बार तुम्हारे साथ ऐसा होता होगा कि जहां पर गुस्सा नहीं करना वहां पर गुस्सा कर देते हो, जहां पर प्यार नहीं करना वहां पर तुम ज्यादा ही प्यार दिखा देते हो, और फिर एक्सपेक्टेशंस तुम्हारी क्रिएट हो जाती हैं। फिर तुम रात में बैठ के ओवर थिंक करते हो कि मैंने क्यों किया, फिर तुम रात में रोते हो, डिप्रेसिव, डिप्रेसिव स्टेट के अंदर जाते हो। डिप्रेशन के अंदर वही जाते हैं जिनका इमोशनल हेल्थ अच्छा नहीं है, जिनका mental health अच्छा नहीं है, जिनका Physical Health अच्छा नहीं है। जिन लोगों का ये सब चीजें, ये तीनों चीजें अच्छी हैं, वो कभी भी डिप्रेशन में नहीं जाएंगे। और चीजें, मैं फिर से बता रहा हूं, चीजें करने से अच्छी होती है, बिना करे कुछ भी अच्छा नहीं होता है। अगर तुम अपने आप को इंप्रूव नहीं कर रहे हो तो तुम सबकॉन्शियसली और इनडायरेक्टली अपने आप को नीचे लेके जा रहे हो। अगर तुम अपनी mental health को इंप्रूव नहीं कर रहे हो तो तुम भाई तुम्हारी mental health भी नीचे जा रही है। There is nothing like stagnation. Stagnation की तरह कुछ भी नहीं होता है। एक स्थिरता सिर्फ तुम्हारे मस्तिष्क के अंदर आएगी, जिंद-, इस दुनिया में स्थिरता नहीं आएगी, समझे?
अब बात करते हैं how to practice mindful meditation. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है Mindful Meditation. अब करना कैसे, आपने बेनिफिट्स बता दिए, आपने बता दिया कि होता क्या है, पर अब बताओ कि करना कैसे है। अब बताता हूँ कि तुमको करना कैसे है। सबसे पहले यह है कि एक शांत जगह पर पकड़ो। अब वो शांत जगह कोई भी हो सकती है, तुम्हारा ऑफिस हो सकता है, तुम्हारा बेड हो सकता है, तुम्हारा सोफा हो सकता है, छत हो सकता है, पार्क हो सकते हैं, किसी भी जगह पर जहां पर भी तुमको 5 10 15 मिनट के लिए शांति मिल जाए, इवन बाथरूम में नहाते हुए, वो शांत जगह पर तुमको रहना है, समझे? फिर एक कंफर्टेबल जगह पर बैठ जाओ, जमीन पे बैठ जाओ, पार्क में बैठ जाओ, बाथरूम में बैठ जाओ, छत पे बैठ जाओ, बेड पे बैठ जाओ, जहां पर भी तुमको कंफर्टेबल जगह मिले वहां पर आराम से बैठ जाओ, ठीक है? बैठने के बाद आपको क्या करना है कि फोकस ऑन योर ब्रेथ। अब जब बात, जितने भी लोग तुमसे Meditation सिखाएंगे वो सब तुमको ब्रेथ पर फोकस करने के लिए कहते हैं। ब्रेथ पर फोकस करने के लिए इसलिए कहते हैं क्योंकि ब्रेथ पर जब तुम फोकस करते हो ना, तब तुम्हारी ब्रीदिंग कंट्रोल के अंदर होती है, और जो तुम्हारी ब्रीदिंग है वो ही तुम्हारी जिंदगी का सार है। जब तुम ब्रीदिंग कंट्रोल करते हो ना, तब तुम अपने इमोशंस को कंट्रोल करते हो, और जब तुम अपने इमोशंस को कंट्रोल करते हो तब तुम अपने एक्शंस को कंट्रोल करते हो। जब भी तुमको गुस्सा आता है तब तुम देखते होगे कि तुम्हारी जो सांसें हैं वो बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती हैं, और जब भी तुम घबराहट होती है तब भी तुम्हारी सांसें तेज़ हो जाती हैं, राइट? और जब तुम डर जाते हो तब तुम्हारी सांसें धीरे हो जाती हैं, स्थिर हो जाती हैं। तो सांसों की वजह से ही तुम्हारे इमोशंस रेगुलेट हो रहे हैं। तो अपनी सांसों को पहले 2-4 मिनट सांसों पे कंट्रोल करो। सांस कंट्रोल हो जाएंगी, तुम्हारे इमोशंस ऑटोमेटिकली कंट्रोल हो जाएंगे, तुम्हारा दिमाग अपने आप स्थिर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट आता है आपका ऑब्जर्व विदाउट जजमेंट। अब तुम्हारे पास thoughts आने स्टार्ट हो जाएंगे। अब उन thoughts को मैं फिर बता रहा हूँ, जज नहीं करना है, अच्छा है, बुरा है, बेकार है, मेरे फायदे का मेरे फायदे का नहीं है, नहीं। thoughts को आने देना है, thoughts को जाने देना है, thoughts को आने देना है, thoughts को जाने देना है, thoughts को आने देना है, thoughts को जाने देना है, जज नहीं करना। जब तुम thoughts को जज करते हो वहां पर तुम उस थॉट को पकड़ लेते हो कि यार ठीक है, अब मैं तेरे को जज करूंगा, क्योंकि तुमको एक चीज समझनी है, इसको थोड़ा सा डीपर लेवल पे समझाता हूँ कि हर एक जिंदगी में जितनी भी चीजें हो रही है ना, उन सबके नेगेटिव साइड भी है, पॉजिटिव साइड भी है। वो तुम्हारी बायसनेस पे डिपेंड करता है कि तुम पॉजिटिव साइड देखते हो, नेगेटिव साइड देखते हो। और बायसनेस आता है तुम्हारा करंट इन्फॉर्मेशन से, करंट नॉलेज से। अगर किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट की तुम्हारे पास सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव चीज है, तब तो तुम नेगेटिविटी इग्नोर ही कर दोगे ना। तो हमेशा अपने दिमाग में ये चीज बिठा लो, ये चीज लिख लो, 50 बार लिख लो कि हर एक चीज का नेगेटिव साइड भी होता है और पॉजिटिव साइड भी होता है।
ठीक है। फिर आता है कि प्रैक्टिस रेगुलरली, तुमको ऑन अ डेली बेसिस ये सब चीज़ें प्रैक्टिस करनी है। ये होता है अभी स्टार्टिंग में बेसिक लेवल का Mindful Meditation. डेली प्रैक्टिस करो, चाहे दस मिनट करो, पर करो ज़रूर। जिस दिन तुमने ब्रेक ले लिया उस दिन तुम थोड़े से नीचे चले जाओगे, पर इसको जितना ज़्यादा रेगुलरली करोगे ना, एक ऐसी स्टेज भी आ जाएगी कि तुम अगर चार पाँच सात आठ दिन तक नहीं भी करोगे तब भी तुम एक मेडिटेटिव स्टेट में रहोगे। जब तुम बहुत टाइम तक Meditation करते हो ना, तब तुम एक मेडिटेटिव स्टेट में चले जाते हो, तब तुम कहीं पर भी बैठ के Meditation कर लेते हो। अगर मेरे को अभी Meditation करना होगा, Mindful Meditation करना होगा, तब मैं अभी यहाँ पर अपनी आंखें बंद कर लूंगा और बिल्कुल जोन आउट हो जाऊंगा, बिल्कुल एकदम एकाग्रता के अंदर चला जाऊंगा, अपने दिमाग को बिल्कुल शांत कर लूंगा, अपने न्यूरॉन्स को बिल्कुल शांत कर लूंगा, अपने भावनाओं को बिल्कुल शांत कर लूंगा। अभी तुम आंखें भी देख रहे होगे, अभी आंखें भी एक मेडिटेटिव स्टेट के अंदर चली जाती हैं। अगर मैं तुमको पढ़ा रहा हूं तो ये भी मेरे लिए Meditation है। ओके, अब बात आती है कि प्रैक्टिकल टिप्स फॉर बिगिनर। जितने भी लोग, मेरे भाई मेरे बहन, जितने भी लोग अभी स्टार्ट कर रहे हैं, तो उनके लिए कुछ छोटे से टिप्स हैं, प्लीज नोट कर लेना। पहला ये कि स्टार्ट स्मॉल। कभी भी ये सोच के मत चलो कि यार मेरे को ना एक घंटा Meditation करना है, नहीं, धीरे धीरे स्टार्ट करो, ग्रेजुअली इंक्रीज करो। अभी दो मिनट करो, फिर पाँच मिनट करो, फिर दस मिनट करो, फिर दस मिनट तक करो बहुत टाइम तक। जब दस मिनट करना तुम्हारे लिए आसान हो जाए तब बारह मिनट पर जाओ। ऐसे धीरे धीरे टाइम को बढ़ाओ। तुम ऐसे अगर करोगे ना कि यार नहीं भैया मेरे को तो यार एक घंटा Meditation करना है, क्योंकि किसी इंस्टाग्राम के गुरु ने या किसी यूट्यूब के गुरु जी ने बोल दिया कि एक घंटा तक स्थिर बैठे रहो, नहीं बैठ सकते तुम। अगर ये इस तरीके से होगा कि तुम पहली बार जिम गए हो और जिम जाने के बाद मैंने तुमसे कहा कि नहीं भाई तेरे को तो बीस किलो का ही डंबल उठाना है, जहां तुमने उठाना शुरू करा वहां तुम टूट गए, वहां तुम्हारा मोटिवेशन चला जाएगा, वहां पर तुम्हारी एक जो विल पावर है ना वो खत्म हो जाएगी। और मैं तुमको एक फिर से एक गुरु मंत्र दे रहा हूँ, इसको लिख लो। वो ये है कि कभी भी जो भी चीज़ तुम अपने आप से बोलो उसको पूरी ज़रूर करो, क्योंकि अगर तुम उसको पूरी नहीं करोगे ना तब वो तुम्हारी विल पावर को कमज़ोर करता है, और जब विल पावर कमज़ोर होगी तो फिर तुम बहुत सारी चीज़ें नहीं कर पाओगे, समझे? नेक्स्ट पॉइंट आता है कि यूज गाइडेड Meditation. अब यूट्यूब पर जब तुम डालोगे ना कि गाइडेड मेडिटेशंस, वो चीज़ तुमको फॉलो करनी है। एक सामने कोई इंसान बैठा होगा या मैं भी गाइडेड Meditation के कुछ वोकल्स बना दूंगा, कुछ वीडियो बना दूंगा, जिसको सिर्फ तुमको पाँच से दस मिनट तक ऑन अ डेली बेसिस पर सुनना है और तुम्हारा दिमाग स्थिर हो जाएगा। सुबह सुनना है और रात में सुनना है। जब ये Meditation की सीरीज हमारी संडे में ख़त्म हो जाएगी तब उसी दिन संडे के अंदर मैं गाइडेड Meditation की एक दो वीडियोस डाल दूंगा, उसको तुम डेली बेसिस पर देखना। Got it? नेक्स्ट आता है बी पेशेंट एंड कंपैशनेट। अपने आप को ना देखो, जब भी Meditation की बात आती है ना, अपने आप को कभी फोर्स नहीं करना। जबरदस्ती का Meditation Meditation नहीं होता। अगर एक मिनट भी हो रहा है ना तो एक मिनट तक करो।
अगर तुम ज़बरदस्ती के दस मिनट करोगे तब तुमको बेनिफिट बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। अगर तुम मन से एक मिनट करोगे तब तुमको बेनिफिट दस मिनट के बराबर मिलेंगे, क्योंकि जब तुम मन से चीज़ें करते हो ना तब तुम्हारी माइंड, बॉडी और सोल एक ही जगह पर होती है, तीनों की शक्तियां एक जगह पर लग रही होती है। आई होप तुमको ये वीडियो से, ये लेक्चर से थोड़ा बहुत बेनिफिट मिला होगा। एंड सब्सक्राइब करो और इसको उन सबके साथ शेयर करो जिसको इस वीडियो की ज़रूरत है और जिसको जल्दी से अपने आप का माइंडसेट रिप्रोग्राम करना है, स्किल्स सीखना है, तो वो द शिक्षित कोड के अंदर एनरोल कर लो और स्टूडेंट डिस्काउंट 25% अभी चल रहा है और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लो। और प्लीज़ कमेंट्स करके बताना कि तुमको नेक्स्ट सीरीज़ किसकी चाहिए, क्योंकि जब ये सीरीज़ खत्म हो जाएगी तब मैं नई सीरीज़ लेके आने वाला हूँ। And stay Shikhshit, stay healthy, stay humble, take care.